हेलो दोस्तों नमश्कार मैं लेक शेकर शर्मा देखिए आज मैं आना बहुत ही महत्पन टोपिक के बारे मैं बात करूँगा आपसे हमारा आज का टोपिक है आर्थिक तंगी आम आद्मी के लिए वेरी वेरी इंपोर्टेंट टोपिक है यह थीक है आर्थिक तंगी के बारे में तो आप सभी जानते होंगे उफ मेरे पास पैसे नहीं है फीज भी भर नहीं है महिने के एंड में तो कुछ बसता ही नहीं है अमीर लोग खराब होते हैं गरीबों का खून चूजते हैं अरे वो तो कितना शोशन करकर के अमीर होता जा रहा है मेरे पास तो कुछ बसता ही नहीं है आपने इस तरह की पचासो बाते सुनी होगी ठीक है मैं आपको क्या बताने जा रहा हूँ आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ तंगी में दिन गुजारने का असली कारण बताऊंगा आज मैं आपको अगर आप तंगी में दिन गुजारने का असली कारण जान लेंगे ना तो आप हो सकता है तंगी से बच जाएं ठीक है कैसे सुनिया आप मेरे साथ सबसे पहली बाद तो अगर आप चैनल पर नए है तो चैनल को सबस्क्राइब कीजिए वीडियो को पुरा अंतक जरूर देखिए पसंद आए तो लाइक कीजिए अगर नहीं पसंद आए तो आप मुझे अंसबस्क्राइब करके भी जा सकते हैं ठीक है लेकिन वीडियो पुरा देखें एक बार ठीक है देखिए आप कहीं लोग ये धावा करते हैं कि वो तंगी में दिन गुजार रहे हैं और महिने का खर्च चलाने के लिए संगर्ष कर रहे हैं दोस्तो आपने सुनाई होगा अरे भाई तंगी में चल रहे हैं खर्चा ही नहीं निकल पा रहा है हालत खराब होगी भाई दोस्तों वो क्या कहते हैं वो लगातार उन लोगों की निंदा करते हैं जो जीवन में सफल हुए हैं और जिनोंने अपने सिर भीड से उचे उठाए हैं दोस्तों कई मामलों में उनकी बातचीत इस तरह से चलती है ओ वह आदमी वह मालिक उस संस्ता का वो तो बदमाश है वो तो कुरूर है वह तो धूरत है इसलिए उन लोगों के पास में कभी पैसे होते ही नहीं है दोस्तों पैसे की कमी रहती है वो दरसल लगातार उसी चीज की निंदा करते हैं जिसे वह चाते हैं वह अपने अधिक दौलत्पन सहयोगियों की आलोचना इसलिए करते हैं तो दूर भगाने का सबसे तीवर आसान तरीका सबसे ज़्यादा दोलतमन लोगों की आलोचना और निंदा करना है आप जितनी ज़्यादा दोलतमन लोगों की आलोचना करोगे निंदा करोगे तो दोलतमन बनने का जो सपना है वो आपसे वितना ही दूर होता जाएगा आपस आप प्रेम कीजिए अगर आपको दोलतमन बनना है तो आपको दोलतमन लोगों से भी प्रेम करना ही होगा आप उनकी निंदा करके दोलतमन नहीं बन सकते हैं दोस्तों तो जो मने आपको शंदेश दिया है हो सकता है यह आपके किसी काम आए और आप समझ जाए मैं क्या कहना चाहता हूँ, सभी को रादे रादे, सभी को जैशे किशना